आपने यानि आप पतियों को ये बात मालूम है कि आपकी पतनी जूटा केस कर रही है, आपके उपर जूटे लांचन लगा रही है, आपको जबरदस्ती फांसरे की कोशिश कर रही है, तो आपने देर नहीं करनी है, आपने भी अपनी पतनी पर ये F.I.R. जरूर दर्च करान है, मैं सिर्फ आपको याद दिला रही हूँ, आपकी शक्तियों के बारे में, आप पतियों की शक्ति के बारे में, कि आप पती के पास ये शक्ति अलड़ी है, लेकिन अपनी शक्तियों को पहचानो, मेरे बहुत सारे सबस्क्राइबर्स, मुझसे बार-बार ये सवाल किया करते हैं, बार-बार मुझसे शिकायत किया करते हैं, कि उनकी पतनियों ने उन को कहीं का नहीं चोड़ा, उनकी पत्नियों ने उन पर जूटे केस करकर के उनका जीना हराम कर रखा है तो वो ऐसी सित्यों में क्या करें क्यों नहीं ऐसा कोई कानून बनता कि वो पत्निया जूटा केस करने से अपने आपको रोकें अपने आपको थोड़ा सा पीछे करें जी हाँ आप सभी ने बिल्कु ठीक समझा आज के इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ उन सभी बातों पर चर्चा करने वाली हूँ कि कैसे आपको अपनी पत्नी को उन्हीं के जाल में फसा देना है मैं Advocate Mohini Mona आप सभी का पुना स्वागत करती हूँ और आप सभी देख रहे हैं अपना पसंदीदा चैनल Mohini Mona Advocate अगर आपने मेरे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो या आप मेरे इस चैनल के लिए नए हैं तो इसको जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर दीजेगा ताकि आपको इसी तरह के Legal Informative वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके अब देखिए जब चादी होती है A और B की तो बहुत ही अच्छा खुशनमा बहुत ही मज़दार रोमेंटिक महौल हुआ करता है दोनों के दोनों परिवारों में बहुत हसी खुशी ठिठोलियां चला करती है A बहुत खुश है B भी बहुत खुश है और आखिरकार वो दिन आ गया और आप दोनों विवाबंदन में बंद गए लेकिन ये खुशी जादा नहीं चलने पाई आप दोनों के बीच में मन मुटाव शुरू हो गया A अलग प्रकृति का इंसान है B अलग प्रकृति का इंसान है हाला कि ये भी सच है कि शादी कॉम्प्रमाइस का एक दूसरा नाम हुआ करता है क्योंकि दोनों ही पक्ष चाहे वो पती है या वो पत्नी है दोनों ही अलग-अलग सामाजिक, धार्मिक, आर्थिक, शैक्षिक वातावरन से आ रहे होते हैं दोनों का ही अपना एक अलग अंदाज हुआ करता है खाने का, पीने का, कपड़े पहनने का, बाचीत करने का, चलने का या किसी भी एक सिचुएशन पर अलग तरह से रियाक्शन्स देने का यानि अलग actions दोनों के अलग reactions दोनों के लेकिन फिर भी दोनों के बीच में विवाब बंदन हुआ है और आप दोनों को ये राय दी जाती है हम वकीलों के द्वारा ही कि आप दोनों को जादा से जादा compromise करने की कोशिश करनी होगी एक दूसरे को समझना होगा एक दूसरे को समझने और परखने में अकसर समय लगा करता है लेकिन आप लोग बहुत जल्द बाजी कर दिया करते हैं जैसे ही आपके बीच में conflict शुरू होते हैं टकराव शुरू होती है तो उसकी गूंज बहुत दूर तक चली जाया करती है मित रखें दुनिया को उसमें ना घसीटें वो दुनिया चाहे आपका भाई बहन या रिष्टिदार कोई भी क्यूं ना हो उन तक बात सिर्फ तब तक तब पहुंचनी चाहिए जब सिर्फ के उपर पानी चला गया हो लेकिन आप लोग जल्दबाजी करते हैं पुलिस को बुलाने में भी सी ए डबल्यू सेल में जाने में भी और जब आप लोगों की ट्यूटरिंग खास कर मैं उन महिलाओं की बात कर रही हूँ जो लड़के नराज होकर के अपने माइके म चली गई और माइके में जब उनकी ट्यूटरिंग हुआ करती है और जब आप ये कहा करती हैं कि आप उसी घर में वापिस जाना चाहते हैं लेकिन आपको ये समझाया जाता है कि अगर अब आप बिना कोई कदम उठाए बिना कोई स्टेप लिए बिना कोई केस किये अगर बापिस उस घर में चली गई तो आपकी वो इज़त नहीं होने वाली उन्होंने अगर आपकी बात नहीं मानी है तो उनको मजा तो चकाना ही होगा और इसी मजा चकाने के चकर में आपको ये समझाया जाता है कि आप CAW सल में जाएं आप डुमेस्टिक वाइलेंस का केस करे अगर आपने दो लाख रुपया खर्चा है शादी में तो आप बीस लाख रुपया दिखाएं बड़ी बड़ी बाते करें पती और उसके परिवार को डराने धमकाने की कोशिश करें ताकि वो घुटनों पे टिके और आपको लेकर के जाए क्योंकि आपने सुन रखा है कि दहेज मांगना और दहेज लेना अपराद है आप इसी को महरा बनाती है और इसी को महरा बनाते हुए आप उन सभी रिष्ठेदारों का नाम उन सभी सदस्यों का नाम घसीट लेती है देवर देवरानी, जेड जिठानी, नंद नंदेव, पती, सास, ससूर, चचिया ससूर, चाची सास, एक्तियादी सभी को घसीटने की कोशिश करती हैं और सभी पर कुछ ना कुछ आप एक इल्जाम जरूर लगाया करती हैं कि उन्होंने दहेज मांगा चलिए, आपकी बात को बड़ी कर दिया जाता है, दहेज मांगना जुर्म है, अगर आपने साबित कर दिया, अगर आपका केस सच्चा है, तो इनको बचाने से कोई नहीं रोक सकता लेकिन इस कोईन का एक दूसरा रूख भी है, आप सभी ने सुना है ना कि हर एक चीज के दो पहलू हुआ करते हैं कानून कहता है, दहेज मांगना अपराद है, दहेज लेना अपराद है, लेकिन क्या आपने ये नहीं सुना कि दहेज देना भी अपराद है और अगर आप ये कह रही हैं कि आपके सस्राल पक्ष ने आपसे दहेच की मांग की और उनकी मांगों को पूरा करते हुए आप ने या आपके पिताजी ने आपके परिवार के लोगों ने अपनी हैसियत से ज़ादा उन्हें दहेज दिया तो आप जुर्म नहीं कर रहीं क्या क्या आप पर केस नहीं किया जाना चाहिए आप जो ये कह रही हैं कि दहेज उन्होंने मांगा या दहेज उन्होंने लिया इसको साबित करने के लिए आपके पास कुछ भी नहीं है आपके पास कुछ भी नहीं है इस चीज को साबित करने के लिए और इस चीज को साबित करने के लिए आपको सालों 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 लगने व पराध कि शेनी में आता है उसको साबित करने में उसको कोई खास स्टेपस नहीं लेने उसको कोई खास शक्ती नहीं लगानी उसको पावर नहीं लगानी बलकि आपने CAW cell में जो complaint दी है उसके अंदर जो आपने बड़ा चड़ा करके चीजें लिखी हैं आपने खुद ही अपने हाथ काट दिये आपने खुद ही बता दिया कि आपने इस तरहां से अपने पती को दहेच दिया है और अब आपके पती बहुत आराम से आपके उपर case कर देंगे क्योंकि आपने अपने ही शब्दों में अपनी ही handwriting में लिखा है आपके signatures हैं आपने एक इस तरही धन की list भी बड़ा चड़ा करके लिख दी है जो कि उनके case को साबित करने में उनकी सहायता करने वाली है तो यहाँ पर जितने भी मेरे subscribers जितने भी मेरे viewers जो पती हैं देख रहे हैं वो इस बात को गाट बांद लें कि अगर फिर से कहूंगी अगर आपकी पत्नी ने आप पर जूटा case किया है और आपको ये बात मालूम है कि आपने इस तरह से आपने यानि आप पतियों को ये बात मालूम है कि आपकी पत्नी जूटा case कर रही है आपके ओपर जूटे लांचन लगा रही है आपको जबरदस्ती फांसरे की कोशिश कर रही है तो आपने देर नहीं करनी है आपने भी अपनी पत्नी पर ये F.I.R. जरूर दर्च करानी है कि आपकी पत्नी ने दहेज दिया है और अब उन पर ये अप्राधिक श्रेणी का case चलाया जाना चाहिए और ये बात आप सभी को हलांकि मालूम है मैं सिर्फ आपको याद दिला रही हूँ आपकी शक्तियों के बारे में आप पत्यों की शक्ति के बारे में कि आप पत्यों के पास ये शक्ति अल्रडी है लेकिन अपनी शक्तियों को पहचानो अगर आपकी पत्नी जूटा case कर रही है तो आप भी पीछे ना हटो आप ज़्यादा दयालू ना बनो क्योंकि बहुत सारे लोग इसी तरह की हरकते किया करते हैं उनको ये पता होता है कि उनके पत्नियों ने जूटा केस किया लेकिन फिर भी वो ये कहते हैं कि नहीं वो ये केस नहीं करेंगे सिर्फ और सिर्फ defensive steps में खेलते हुए वो पत्नी को धूल चटाना चाहते हैं तो यहां ये भूल आप पती बिलकुल भी ना कीचेगा मुझे पूरा विश्वास है कि आप सभी पतियों को मेरे आज के इस वीडियो के माद्यम से भली भांती अपनी शक्तियों के पहचान हो गई होगी अपनी भूली हुई शक्तियां आपको याद हो गई होंगी कि जिस के लिए आपकी पत्नियां आप पर केस किया करती हैं तो उसी तरह से आपको भी याद रहना चाहिए कि दहेज देना भी अपराद है और इस अपराद के लिए आपको जल्दे से जल्दी FIR लॉच करवा देनी चाहिए ताकि इन पत्नियों को इन जुटी पत्नियों को भी पत चले कि वो असल में कानून के साथ किस तरह से खेल खेल रही हैं। मुझे पूरा विश्वास है कि आप सभी को मेरा आज का वीडियो विए बहुत अच्छा लगा होगा अगर आपको मेरा अच्छी तरह से ध्यान रखिएगा, थैंक यू, टेक क्यो, बाबाई